संस्थान की संस्थापक निदेशक डॉक्तर स्रीमती भारती गांधी जी उत्तरदेश सरकार के अपरमुक्ष सचिव ग्रे सियवनेश कुमार अबस्ती जी अपरमुक्ष सचिव सुचना और मसमी सी नौनीच चहगल जी संस्था की सेनियर प्रिंस्पल और संस्थान से जुड़े भे सभी ताध्यापक गण उपस्ति भाईयों वहनों मैं सबसे पहले आप सबको वन महत्सो कारिक्रम के सायुजन उसर पर प्रदेश सरकार की ओर से हिर्दे से बढ़ाई देता हूँ बन महत्सो का एक कारिक्रम हमारे लिए केवल एक ब्रेक्स लगाने तक सीमित नहीं बलकि प्रकृति और प्रयावरण की प्रती हम सब के दाहितों को बताने वाला एक आउसर भी है प्रकृति और प्रयावरण में समन में और संतुलन कितना महत्वण है इस का अनमान हम सब वर्तवान में लगा सकते हैं जब पूरा पुरी दुनिया बिगत सवावर्स से करोना महमाली से जूज रही है आपने इस बात को देखा होगा प्रकृति और प्रयावरण के जितने अधिक सानिज्दे में हम सब रहते हैं विधिन प्रकार के रोगों से लड़ने की उतनी बड़ी छमता हमारी पास रहती है जब भी हमने अपने स्वयम के स्वार्थ के लिए प्रकृति के बिप्रीत आचन किया और प्रयावरण के साथ खिलवाड किया तो उसकी दुस्प्रेणाम भी पूरी जीव स्रिष्ट को भुगतना पड़ा और क्योंकि मनुस्य इस जीव स्रिष्ट का स्रुस्त्रेष्ट प्राणी माना गया है इसलिए सर्वाधिक वह इसकी चपेट में भी आया है करोना महामारी पुरी दुनिया को वरत्मान में बुरी तरह प्रभावित किया है आज डॉक्तर स्टे भी है करोना महामारी के दौरान हमारे चिकित्सकों ने जिस प्रतिवत्ता के साथ पुरी इमानदारी के साथ मानोता के सेवा की है वेपनाप में एक उधारन है और इसलिए मैं इस औसर पर सभी चिकित्सकों को भी डॉक्टर स्टे की धर्दै से बढ़ाई देता हूँ अपनी सुपकामना ही देता हूँ उतरप्रदेश में सरकार आने के धत्कालवाद केवल हम लोग इंफ्रस्टर्टर की बड़े कारे ही नहीं करेंगे बलकि लोग कल्यान कारी उस अध्यान के साथ भी जुड़ेंगे जिसमें समाच के अंतिम पायदान पर बैठे वे बेक्ति तक सासिन की योजनाओं का लाव पहुंच सके सरकार ने हर एक फिर्ड में काम करने का प्रियास किया लेकिन साथ साथ हम सब प्रकिर्फि और प्रियावरण की प्रती अपनी प्रतिवतिता से भाग नहीं सकते और इसलिए सरकार ने उस समय निर्ड़े लिया 2017 में ही कि प्रतिवर्ष हम लोग ब्रेक्सार उपन के एक निश्चित अभिहान को आगे बढ़ाएंगे मुझे प्रसंता है कि पहले वर्स 2017 में 5 करोड ब्रेक्सार उपन का लक्से हमारे सामने था उसे हमने पूरा किया दोसरे वर्स 2018 में 11 करोड ब्रेक्सार उपन के लक्से को हम लोगों ने प्राप्त किया 2019 में हमारे सामने लक्से था कि हम लोग उत्तर प्रदेश की आवादी के बराबर ब्रेक्सार उपन कर सकें क्या हम 22 करोड ब्रेक्सार उपन कर पाएंगे और मैं अभिननदन करूंगा प्रदेश वासियों का अभिन संस्थाओं का जिन्होंने 22 करोड सिदिक प्रक्सारुपन की लक्से को 2019 में पुरा किया विकवत्वर्स हमारे सामने एक चैलेंज था करोना में हमारी से दुनिया जूज रही थी क्या हम प्रक्सारुपन की लक्से को प्राप्त कर पाएंगे हम लोगों ने लक्से निर्धारित किया और बन विभाग समय पुत्त प्रेश साथन के सभी विभाग सभी संस्थाओं ने मिल करके जन सामन्य के साथ सहयोग से हमने बिगत वर्स करोना महमारी के बावजूत एक दिन में 25 करोड सिथिक ब्रेक्स पुरे प्रदेश के अंदर लगाए इस वर्स हम लोगों ने 4 जुलाए को 25 करोड ब्रेक्स एक ही दिन लगाने का लक्से निर्धारित किया है लेकिन इस पूरे महबसों के दोरान हम ब्रेक्सार उपन के लक्से को 30 करोड तक पहुँचाएंगे एक से लेके 7 जुलाए के बीच में और उस लक्से को प्राप्त करने के लिए नकेवल बन बिभाग बल्कि उत्तरपदेश सासन के जित्ते वी जन्य बिभाग है ग्रामे विकास बंचायती राज कर रहे हैं कुछ नए अनुभाव ले जा रहे हैं सो वर्स से ज्यादा उम्र के जितने भी ब्रेक्स उत्तरप्रदेश के अंदर मौजूद हैं उन्हें हेरिटेज ब्रेक्स के रूप में संग्रक्षित करने के एक अभ्यान ही चलना है गंगा के तट्वर्ती छित्रों में गंगा उद्यान लगाने की करवाई चल लई है एक्सप्रेस आईवेव को इस बार हम लोग ब्रेक्सार उपन के भियान के साथ जोड़ने जा रहे हैं राम गंगवन मार्ग को या राम जानकी मार्ग को भी ब्रेक्सार उपन से अच्छा दित करने के करवाई चल लई है एक निरंतर अभ्यान और केवले ब्रेक्स लगाना ही नहीं बलकि लगाने के बाद कितना सुरक्सित है इसके लिए थर्ड पार्टी आउडिट करवाने की विवस्थ भादी हम लोगों ने बन बिवाद से कहा है कि हमारा प्रेयास होना चीए कि हम जितने भी ब्रेक्स लगा है उसमें 75-70 प्रेक्सों को हम लोग पौधों को हम लोग जियो टेगिंग के साथ जोड़े पता लगे एक साथ हम अपने टैबलेट में या अपने स्मार्ट फोन में देख सकें कि हमने जो ब्रेक्स लगाया वो सुरक्सित है या नहीं है क्या इस्तिती है सुरक्सा का भी पुक्ता इंतिजाम करना और मझे प्रसंता है कि सीमेस ने यहाँ पर आज इस बन महुत सो के कारिकरम का सुभारम किया और पीपल का पवित्र पौधा हम सब जानते हैं पीपल भारती परंपरा में बहले भी बहुत पवित्र माना जाता है बग्मान विश्णो का प्रतनिसित्व करतावा दिखाई देता है महत्मा बुद्ध को इसी ब्रेक्स के नीचे ग्यान पराप्त हुआ था ये बौधी ब्रेक्स भी इसलिए कहलाया ग्यान पराप्ति का जो माध्यम बने अनेक प्रियास हुए है आदने प्रणान मंत्री जी की पेना से उत्तर प्रदेश ने जो लग से प्राप्त किये हम लोगों ने फ्रेस इसलिए और अन्य तमाम संस्थाओं से जब प्रदेश के अंदर विगत चार वर्सों के दौरान ब्रेक्सार उपन के इस कारिक्रम को कैसे हम लोगों ने आगे बढ़ाया और इसके पैणाम क्या है कितने जीवित हैं मुझे पिसंता है कि 75 से लेके 90 फीस्ती तक ब्रेक्सार उपन के कारिक्रम के उपरांत लगाएगे ब्रेक्स और बहुत ही पूरी तरह सुरक्सित हैं बहुत अच्छे अच्छे बाटिकाएं और बहुत सारी जगह बहुत अच्छे पेड़ आज हमको हाँ पर उगे भी दिखाई देते हैं आगे बढ़ते भी दिखाई देते हैं बन का अच्छादन इससे बढ़ा है उस लग्षे को निरंतर प्राप करने के सामें हम लोगों के द्वारा प्रयास किये जा रहे हैं और आज ये बनमहत्सों का कारिक्तर में हाँ पर पीपल के पवित्र पौधे को रोपन करने के बाद यहाँ पर आज सुरू हुआ है मैं आप सब से पील करूंगा चार जोलाए रवीवार का दिन पुरी प्रदेश के अंदर करोना महामारी से बचाओ के लिए जो निर्धारित प्रोटोकॉल है उसका पालन करते वे हम प्रेक्तारूपन महाद्यान के साथ जुड़े हैं एक एक पौधा हम लगमाएं हम लोगों ने हर एक गाओं में भी लक्स निर्धारित किया है हर गाओं में एक लक्स है और वह लक्स है कि करोना महामारी के कारण जिन लोगों ने अपनों को खोया है उनकी इस मिर्धी में भी एक पौधा हम उस गाओं में लगवाने का कारे करेंगे इस मिर्धी बन के रूप में गराम पंचैट के स्तर पर उत्र प्रदेश सरकार 30 करोड पौधा मुप्त में उपलब्द कराने के लक्स के साथ इस ब्रहद अभिहान के साथ प्रदेश सभी प्रदेश पाश्चियों को जोड़ना चाहती है और मैं धन्यबाद दूंगा कि सीमेस ने और डाक्टर जक्रीज गांधी जी ने इस कारिकरम के लिए पहले दिन का समय यहां पर सीमेस के लिए उपलब्द करवाया सीमेस में आज मुझे आने का उस्तर प्राप्त हुआ बिकर डेड़ वर्सों से हम लोगों का आने का उस्तर नहीं प्राप्त हुआ था क्योंकि लगातार करोना महामारी से जूज रही मानोता को बचाने के लिए हम लोगों को प्रियास करना पड़ा था एक साथ लोगों का जमावड़ा नहीं हो पा रहा है समस्याएं हो रही है सोसल डिस्टेंसिंग का पालन और कॉरोना प्रोटोकॉल को लागो करने के साथ ही तो एक सामदाईक भाव होता है समाज के अंदर कॉरोना ने उसको छिन्विन्द किया है लेकिन गांधी जी ने यहाँ पर साहस दिखाया वे आए परसों आए थे मेरे पाथ मुझे बहुत अच्छा लगा कि आज भी वहाँ अपने सामाचिक प्रतिपदताओं के लिए जिस तत्परता के साथ कारे करते हैं मैंने उनको उनको पताया मैंने का रिपब्लिक दे के परेड के दोरान जो सेमेस की जहांकी निकली एक विद्याले गया दूसरा गया तीसरा गया चौथा गया तो मैंने अपने उपमुके मंतरी डॉक्टर दिनेश सर्मा जी से पूछा मैं गा जगदेज गांधी जी नहीं दिखाई दे रहे हैं तो जगदेज गांधी जी से पहले देख रहे होंगे सिमति गांधी की उम्र 87 साथ है लेकिन किसी भी योवा से कम नहीं तोड़ती है अभी इस पूर्ती देखे यही तो योग है यही अध्यात में है निस्सल भाव के साथ कई उनकी सेवाएं है और डॉक्टर जगदेज गांधी जी 86 वर्स के हैं और 86 वर्स के इस उम्र में भी वहा जिस तत्वरता के साथ अपनी समाज सेवाओं को आगे बढ़ा रहे है अविनंदन यह है मैं इन दोनों का हिर्दे से विनंदन करता हूं शिक्सा के छेतर में प्रदेश की राजधानी लखनों में उन्होंने जो प्रियास किया हर सामाचिक कद्विधी में हर उस अभिहान में जिसके पीछे लोग कल्यान का भाव नहीं दो शिक्सा अपने आपने एक पवित्र भाव है शिक्सा प्रदान करना अपने आपने एक पवित्र भाव है लेकिन उस पवितर भाव के साथ-साथ, फर लोग कल्याण कारी और समाज कल्याण के उस अभिहान के साथ, जनकल्याण कारी भाव के साथ, उनके द्वारा जो प्र्यात प्रारब्ध किया जा रहा है वादिनन्दन यह है मैं इस उसर पर उनके सब्सक्राइब जीवन की कामना गरता हूं बन महत्सों के लिए आप सब कावान करता हूं पूरे महत्सों मैं साथ दिनों तक चलने वाले प्रहत प्रेक्सार उपन कारिक्रम के साथ आप सब जुड़ेंगे इस विश्वाज के साथ आप सब के प्रतिमेर्टनी सुप्तामना यह देता हूं धन्यवाद जैहिर कि यह आपने दोना योगे दिटनाट को जहां उन्होंने भाद में तमाम जानकारी थी उन्होंने बता दे कि द्यूगे दिटनाट ने पौधा रूपन कर और दीप रजवित कर इस तारे प्रम की स्खुरवात की और उन्होंने फ़रा 30 करोर सौधी लगाने की भी बात कही है बतागे कि 1 जुलाई से 7 जुलाई तक 30 करोर सौधी लगाए जाएंगे व्रहद विच्छारों पर अभ्यान की शुरुआत हो गई है वक्तों चला एक छोड़ी से ब्रिक का ब्रिक के बाद जलफासर होंगे